हेलो दोस्तों आज मैं दिखाऊंगी सिल्फ ब्राइडियल मेकप लूग और वो भी बहुत इजी स्टिप्स को एपलाई करते ही ऐसे एक सिल्फ ब्राइडियल मेकप लूग तुम भी केट कर पाऊगे इसलिए इन तक इस वीडियो को जरूर देखना दोस्तों और अगर तो मैंने स्टिफ एक ब्रस और एक ब्यूटी ब्लेंडर के सहारे इस मेकप लूग को ग्रियेट किया है तो देखो पहले मैंने ब्लू हेवन का काजल को ले लिया है और अपने आईब्रो को फील कर लिया है ऐसे बहुत ही pigmented है और ये काजल बहुत ही अच्छा है दोस्तों इसके बाद मैं अपने eyebrow को decent दिखाने के लिए मैंने उसके उपर से concealer को apply कर लिया गए और ये concealer था makeup revolution का eyes के उपर भी concealer को apply करना तो eyeshadow बहुत ही prompt दिखेगा और ये रहा मेरा eyeshadow palette यहाँ से मैंने orange color को लेकर इसको feel किया है प्रेंटेंट वाइल से भी मैंने थोरा सा golden color को लेकर touch up कर लिया है orange के उपर से और इसके बाद मैं एक green color का जो liquid होता है जो eyeshadow उसे मैं apply कर लियोंगी प्राइडल makeup look है इसलिए glittery eyeshadow apply करने से हमारा आई बहुत ही आच्छा दिखेगा प्यारा दिखेगा इसलिए मैंने इसको apply कर लिया है और इसके उपर मैं golden color का एक eyeshadow apply करूंगी यह था स्वीज ब्यूटी का दोस्तों दोस्तों 500 रुपीज के अंदर हर एक product तुम्हें मिल जाएगा 150, 150, 150 रुपीज ऐसे ही इसका MRP है हर एक product का अब मैंने Maybelline का mascara को apply कर लिया है और eyeliner को भी apply कर लिया था cream को apply करने के बाद मैंने primer को apply कर लिया है और इसके बाद मैं foundation को apply कर रही हूँ Maybelline का 128 shade fit me का जो है उसी को मैं apply कर रही हूँ ऐसे Blender को अच्छी तरह से गीला कर लेना तो यह अच्छी तरह से makeup को blend कर देगा Wet n Wild से ब्राउन कलर को लेकर मैं contouring को complete कर रही हूँ फिर से थोरा सा concealer को apply कर रही हूँ Canceler natural दीखे इसलिए थोरा सा makeup setting जो powder है उसे थोरा सा apply कर रही हूँ और इसके बाद काजल को मैं apply कर रही हूँ Leonard मैंने यह faces Canada का लिया था और काजल मैंने यह blue heaven का लिया है दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों गोल्डेन कलर से मैं अपने आइब्रोज के कॉर्णर को थोरा सा हाइलाइट कर रही हूँ ग्लू हेवन का जो मैट लिप कलर है रेट कलर को मैंनी है अपलाई कर लिया है अपने लिप के उपर रेसेप्शन स्पेशल मेक ओवर लुक है तो इसलिए मैंने सिंदूर को पहना है और ये सिंदूर है कलर बार का जो स्टिकर बिंदिस मिलता है उसी को मैंने ही हाँ अपलाई कर लिया है कामा आयरुवेदा का जो रोज वाटर है वो डे मिस्ट की थरह भी काम करते है उसे मैंने स्प्रे कर लिया है और हो चुका मेरा मेक अप लुक कंप्लीट दोस्तो तो आज का ये सिंपल मेक अप लुक तुम्हें कैसा लगा जरूर मुझे कॉमेंट्स करके बताना मुझे लगता है जो सिचुएशन चल रहा है अभी अगर पाल लर नहीं जा पाओगे तो ऐसा एक सेल्फ ब्राइडियल मेक अप लुक अपने रेसप्शन के दिन ट्राइ कर सकते हो या अपने शादी के दिन भी ट्राइ कर सकते हो और मैंने बहुत इजी प्रोसेस को अबला युझे लुझे है लुझे है दो